Hello, welcome back to our YouTube channel study 54 Mainpuri. Dear friends, देखिए आज के सेशन में आपके लिए 20 important GK के क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किए हैं जो आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है gk का, भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो कौन सी है? दामोदर घाटी परियोजना। ठीक है, प्रथम, ये क्वेश्चन प्रथम की वजह से, प्रथम नदी घाटी परियोजना की वजह से इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आपकी सबसे लंबी नदी जो है वो नील नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स, अशोक ने किस धर्म को अपना लिया था? तो जो अशोक थे आपके, वो किस धर्म को अपनाए थे? बौद्ध धर्म को उन्होंने बाद में अपना लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धामी गोली कांड कब हुआ था? तो धामी गोली कांड आप याद रखेंगे और ये प्रीवियस एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स, आप याद रखेंगे। इसकी डेट है 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मोटर गाड़ियों से निकलने वाली गैस कौन सी होती है? तो जो मोटर गाड़ियाँ होती हैं उनसे आपकी गैस निकलती है वो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है। देखिए कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला ऑप्शन क्या आता है, मोनोऑक्साइड की जगह पे डाईऑक्साइड भी लिख सकते हैं या मोनो डाई ट्राई कुछ भी कर सकते हैं। ठीक है, उसमें आपको मोनो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स, सोने की शुद्धता को किस में परिभाषित किया जाता है? तो सोने की शुद्धता को कैरेट में परिभाषित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुब्बारों को भरने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो गुब्बारे में कौन सी गैस भरी होती है dear friends? Hydrogen. Hydrogen gas क्यों भरी होती है? क्योंकि ये हल्की गैस होती है। ठीक है, हल्की होने की वजह से हाइड्रोजन गैस का गुब्बारों में यूज़ किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पूछ क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कभी-कभी कि वायुयानों के टायरों में कौन सी गैस भरी होती है? तो वहाँ पर क्या भरी होती है? हीलियम गैस भरी होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वेदों में निम्न में से किसे सृष्टि रचयिता कहा गया है? तो सृष्टि का रचयिता वेदों में किसे कहा गया है? शंकराचार्य को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स, चांद पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो चांद पर आपका सबसे पहला व्यक्ति कौन था? नील आम, नील आर्मस्ट्रांग जो थे वो सबसे पहले चांद पर पहुंचे थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हीरे की खाने कहाँ जा हीरे की खाने कहा जाता है? किसे कहा जाता है? आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ को हीरे की खाने कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डिटेल पूछ सकता है। क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 11 है, साइमन कमीशन पर भारत साइमन कमीशन कब भारत आया था? तो साइमन कमीशन जो है वो 1928 में आपका इंडिया में आया था, ठीक है। या फिर क्वेश्चन घुमा के ऐसे भी पूछ सकता है कि साइमन कमीशन की स्थापना कब हुई थी? तो 1928 में हुई थी। नेक्स्ट आपका ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या है, अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? तो अजंता की गुफाएं आपकी महाराष्ट्र में स्थित हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना जो है वो सतलज नदी पर है, ठीक है। नेक्स्ट आपका फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड बांध जो है वो आपका उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपका, किस मच्छर के काटने से डेंगू ज्वर आता है? देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है डियर फ्रेंड्स? क्योंकि अभी प्रेजेंट टाइम में डेंगू बहुत ही तेज़ी से फैला हुआ है, तो आपको याद रखना है डेंगू जो है वो आपका एंडीज नाम का जो मच्छर होता है उसके काटने से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, जल का आपेक्षिक घनत्व तो अधिकतम होता है, कितना होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर जो आपेक्षिक घनत्व होता है वो जल का सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो छोटा नागपुर का जो पठार है उसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वो आपकी पारसनाथ है, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है डियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादक कौन से राज्य से होता है? तो कौन से राज्य से होता है? झारखंड से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत में प्रोफेशनल ट्वेंटी क्रिकेट लीग को क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? आईपीएल कहते हैं। आईपीएल तो सभी जानते हैं, बस ट्वेंटी टी क्रिकेट लीग भी कभी-कभी पूछ लेता है क्वेश्चन, इससे भी बना सकता है, इससे भी बना सकता है, आपको दोनों ही याद रखना है। Next question and last question dear friends, Bharat का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो सबसे छोटा जो है वो राज्य आपका गोवा है, ठीक है। तो डियर फ्रेंड्स ये जो आपके ट्वेंटी क्वेश्चन थे वो बहुत ही gk के important question थे और आपके लिए ऐसे ही important question मिलते रहेंगे। आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए डियर फ्रेंड्स। तो मिलते हैं डियर फ्रेंड्स नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।